स्वागत है बच्चों आपका self Study के इस चैनल में। और आज के हम अपनी 27 वीडियो स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी की। और इससे पहले 26 वीडियोस वोकैबुलरी की अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर आप देख लीजिए, एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने vocab की, और हर वीडियो के अंदर आपको 5 वर्ड मिल जाएंगे। बहुत अच्छे वे से वो मैंने कराए हैं, इमेजेस के थ्रू, ट्रिक के थ्रू, इमेजेस के मतलब कि ट्रिक के थ्रू, की के थ्रू, ताकि ये जो vocab है हमें याद रहने में आसानी हो। ओके, बिना टाइम गवाए आज का जो पहला वर्ड है वो हम करते हैं। पहला जो वर्ड है वो है टावरिंग। पहला जो वर्ड है वो है टावरिंग। टावरिंग, ओके, इसका मतलब होता है विशाल शक्तिशाली, विशाल शक्तिशाली। और इस टावरिंग को, इस वर्ड को हम याद कैसे करेंगे? इसको याद करेंगे हम टावर से। इसको हम याद करेंगे टावर से। हमारे जो इलाके में या फिर आप जहाँ पर भी गांव में, शहर में रहते हैं, तो आपने देखा होगा कि टावर लगे हुए होते हैं, बहुत बड़े बड़े टावर लगे हुए आपने देखे होंगे। आप अगर कहीं घूमने जा रहे होंगे तो बिजली की हाई वोल्टेज के लिए वो टावर लगाए जाते हैं, वहाँ पर खेतों में से जा रहे होते हैं, बड़े बड़े मैदानों में से जा रहे होते हैं। तो वो जो टावर हैं वो कैसे होते हैं? वो दिखने में भाई साहब बहुत बड़े होते हैं। तो उसी से हम इसको याद करने वाले हैं। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। जैसे कि हमारे गांव का टावर, हमारे गांव का टावर बहुत विशाल, बहुत विशाल और शक्तिशाली है, और शक्तिशाली है, शक्तिशाली है। क्लियर हुआ? तो यहां पर आप देखेंगे तो टावर यहां पर इसका की भी आ गई, और विशाल और शक्तिशाली दोनों के दोनों मीनिंग भी आ गए। क्लियर हुआ? तो ये तो था आपका फर्स्ट वर्ड टावरिंग, जिसका मतलब होता है विशाल शक्तिशाली, और हमने इसको याद किससे किया? टावर से। क्लियर? अब सेकंड वर्ड के फर्स्ट वर्ड के बाद हम चलते हैं सेकंड वर्ड की तरफ। सेकंड जो वर्ड है वो है टायरेड। टायरेड, इसको टीरेड मत पढ़ देना, टी I के साथ आई लग गया तो टीरेड ऐसे मत पढ़ देना, टायरेड ही है ये। क्लियर हुआ? इसका मतलब होता है निंदा करना, इसका मतलब होता है निंदा करना, टायरेड का मतलब होता है निंदा करना। और अब हम इसको याद कैसे करेंगे, जरा देखो, इसमें टाई आ रहा है और रेड आ रहा है, प्रोनाउंसिएशन में देखें टाई आ रहा है और रेड आ रहा है, तो इसको हम टाई जो गले में पहनने वाली जो टाई है, स्कूल के टाइम में जो टाई पहनते हैं, जो टाई या ऑफिस जाते वक्त भी टाई पहनी जाती है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्कूल के टाइम में पहनते थे। तो टाई रेड, रेड यानी इंग्लिश वाला रेड, इससे क्या मतलब कि लाल कलर, ठीक है, टाई रेड। इसको, इसकी ट्रिक यही है, ट्रिक जो है या की जो है वो यही है। इसको हम कैसे करेंगे, एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे आप जो है वो लाल रंग की टाई पहन के जा रहे हो और आपकी उस लाल रंग की टाई की वजह से लोग आपके निंदा कर रहे हैं कि भैया बहुत बहुत खतरनाक आदमी है ये, क्योंकि लाल रंग की टाई पहन के आते हैं। तो ऐसे करने वाले हैं आप टाई रेड कलर की, आप कलर की मत पहना करो, मत पहना करो, क्योंकि लोग आपकी क्या करते हैं, निंदा करते हैं, निंदा करते हैं। क्लियर हुआ? तो ये तो था आपका सेकंड वर्ड टायरेड। <laughs> मैं भी टीरेड बोलने वाला था, टायरेड। टायरेड का मतलब होता है निंदा करना, और आपने इसको कैसे किया, टाई रेड, यानी टाई रेड कलर, यानी रेड, टाई रेड कलर की मत पहना करो क्योंकि लोग आपकी निंदा करते हैं। तो निंदा करना यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया और ये की भी आ गई। ओके, ये तो था आपका सेकंड वर्ड। अब चलते हैं थर्ड वर्ड की तरफ, डेंटी। ये जो वर्ड है वो है डेंटी, डेंटी। क्लियर? ये डेंटी का मतलब होता है आकर्षक, डेंटी का मतलब होता है आकर्षक। ओके, अब इस डेंटी को हम याद कैसे करेंगे जरा इसको समझो। डेंटी में डी को एक बार हटा दो, ये एंटी एंटी बच गया, तो ये हो गया अपने पास आंटी, एंटी से हमने बना लिया आंटी। अब ये डी जो रह गया ना, एक काम करो इस डी से बना लो दिन, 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 ठीक है, दिन में आंटी, डेंटी यानी दिन में आंटी। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं फिर हम इसको करेंगे। देखो दिन में आंटी, दिन में, अरे दिन में आंटी बहुत, दिन में आंटी बहुत आकर्षित, आकर्षित, आकर्षित या आकर्षक लगती है। अरे सही वे में लेना, ठीक है, सही लगती है। डेंटी, डेंटी का मतलब होता है आकर्षक। दिन में आंटी, हमने इस की से इसको याद किया कैसे, दिन में आंटी बहुत आकर्षित लगती है भैया, ठीक है, मतलब बहुत अच्छी लगती है। ओके, थर्ड वर्ड के बाद हम चलते हैं अपने फोर्थ वर्ड की तरफ, जो ये है कजन। इसका मतलब होता है ठगना। कजन, इसका मतलब होता है ठगना, और कजन को हम कजन से ही करेंगे, ठीक है। कजन जो होते हैं ना वो चचेरा भाई, चचेरे भाई होते हैं, उसी से हम करें। और अब आप सोचो ये जो कजन होता है ना भैया, रिश्तेदार जो होते हैं ना वो भैया ठगते ही ठगते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि यार ये रिश्तेदार है कुछ कहेगा नहीं, वो कजन वजन जैसे होते हैं वो ठग लेते हैं। ये जाहिर सी बात है, ये रियलिटी है। कोई गैर आदमी ठगे ना ठगे, लेकिन कजन जरूर ठग लेगा, रिश्तेदार जरूर ठग लेंगे, ये वाली है, ठीक है। तो कजन से हम अब इसको याद करने वाले हैं कैसे भाई, आपको आपके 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 कजन ने आपको, आपके कजन ने आपको ठग लिया, ठग लिया भैया, क्योंकि आप उसके पास काम गए थे, उसने ठग लिया। तो कजन यहाँ पर इसकी की भी आ गई और ठगना यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर? ये तो था आपका फोर्थ वर्ड। अब चलते हैं अपने फिफ्थ वर्ड यानी इस वीडियो के लास्ट वर्ड की तरफ, गैलोर। गैलोर, क्लियर। गैलोर, गैलोर का मतलब होता है अधिकता, गैलोर का मतलब होता है अधिकता। और इस गैलोर को हम याद कैसे करेंगे, इसको याद करना है गैलोर यानी गैलोर, इसकी कहीं ना कहीं जो हम प्रोनाउंसिएशन बनाएंगे गालोरे, गैलोर का मतलब है गालोरे यानी गाना, गालोरे भैया हम किसी को कह रहे हैं अरे तुम गा लो, तुम्हें जो इतना मर्जी गाना है गा लो, इससे हम याद करने वाले हैं। कैसे, जरा एग्जाम्पल के थ्रू समझो। हम कह रहे हैं गा लो रे, गा लो रे यदि अधिक आनंद चाहते हो, यदि अधिक आनंद, अधिकता वाला यानी अधिक आनंद, आनंद कैसे लिखते हैं, आनंद, आनंद, अधिक आनंद चाहते हो, क्लियर, अधिक आनंद चाहते हो, तो क्लियर हुआ यहाँ पे। तो ये तो था गैलोर, गैलोर का मतलब होता है अधिकता, और हमने इसको कैसे किया, गालोरे। एक बार जल्दी से पांचों वर्ड को रिवाइज कर लेते हैं। पहला जो वर्ड है टावरिंग, इसका मतलब होता है विशाल, शक्तिशाली, और हम इसको याद कैसे किया, टावर से याद किया। और जो हमारे गांव में टावर लगा हुआ है कैसा है, विशाल है, शक्तिशाली है। फिर सेकंड वर्ड हमने कैसे किया, टाइरेड। टाइरेड का मतलब होता है निंदा करना, और हमने इसको याद किया है टाई रेड से, यानी रेड कलर की टाई। कैसे किया हमने इसको, आप टाई रेड कलर की मत पहन के जाया करो भैया ऑफिस, क्योंकि लोग आपकी क्या करते हैं, निंदा करते हैं। फिर थर्ड वर्ड कम क्या है, डेंटी। डेंटी का मतलब होता है आकर्षक, और इसको हमने क्या किया, दिन में आंटी। कैसे किया भाई इसको, दिन में आंटी भैया बहुत आकर्षित लगती है, बहुत ज़्यादा। फिर हमने देखा कज़न, कज़न का मतलब होता है ठगना, ठगना, और हमने इसको याद भी किया कज़न से ही, रिश्तेदार बहुत ठगते हैं भैया, बहुत ठगते हैं, आपके कज़न ने आपको ठग लिया। फिर था गैलोर, गैलोर का मतलब होता है अधिकता, और हमने इसको याद किया गालोरे, गालोरे अगर यदि अधिक आनंद चाहते हो। क्लियर हुआ। तो ये हुए आज के आपके 5 वर्ड। I hope so कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, पांचों वर्ड आपको समझ में आए होंगे, याद हुए होंगे। तो याद हुए हैं तो क्या करना है, लाइक करना है वीडियो को, चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, और दोनों ही काम आप कर सकते हो, मतलब कि एक काम कर सकते हो इन दोनों के लिए, क्या, शेयर करना वीडियो को भी और चैनल को भी। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ मिलेगा किसका, टेलीग्राम को, तो जाकर वहां पर ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ आपको फेसबुक का भी लिंक दिया हुआ मिलेगा, वहां पर भी ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी वीडियो पीडीएफ जो है वहां पर अपलोड की जाती हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you.